हाय एवरीवन, आपका फिर से स्वागत है मेरे चैनल Gadgettherapy पे। आज के माहौल में जैसे आपको पता है कि आज सब ऑनलाइन चल रहा है, सबको बहुत ज़रूरत है ऑनलाइन की, एक ऐसी डिवाइस की जो ऑनलाइन में आपको हेल्प कर सके, टीचर्स को, स्टूडेंट्स को। तो इसलिए सैमसंग आपके पास लेकर आया एक budget tablet जो कि आपका स्टार्ट होता है सेवनटीन थाउजेंड से ट्वेंटी वन थाउजेंड तक। तो आज हम इस video में देखेंगे कि सैमसंग इस budget tablet में हमारे लिए क्या लेकर आया है। तो सैमसंग ने ये जो Tab A7 निकाला है, इसके दो वेरिएंट निकाले हैं। जो पहला वेरिएंट है वो ओनली वाईफाई है और जो दूसरा वेरिएंट है वाईफाई प्लस LTE है। मेरे पास जो है वो है वाईफाई प्लस LTE। और जो ओनली वाईफाई वेरिएंट है, जैसे कि मैंने बोला कि बहुत budget tablet है, वो आता आपको सेवनटीन थाउजेंड में, और ये जो LTE variant है ये आता है ट्वेंटी वन थाउजेंड में। तो आपका बीस हज़ार के आसपास में आपको ये टैबलेट मिल रहा है। तो हम पहले इसकी unboxing करके देखते हैं कि सैमसंग हमें इस बॉक्स में क्या प्रोवाइड करता है। अगर मैं बॉक्स की बात करूँ तो बॉक्स के ऊपर आप देख सकते हो सैमसंग दिख रहा है और टैबलेट कैसा रहेगा वैसा डिज़ाइन उन्होंने दिया हुआ है। पीछे की तरफ अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे उन्होंने टैबलेट का जो नाम है उनका ऑफिशियल नाम दिया हुआ है। इस बॉक्स के अंदर क्या क्या आएगा वो दे दिया है। एक टैबलेट दिया है, ट्रेवलर एडेप्टर जो Charger दिया हुआ है, डेटा केबल साथ में दे दिया है, इजेक्शन पिन दिया है बिकॉज ये जो है LTE variant है, इसमें सिम कार्ड जाएगा तो इजेक्शन पिन दिया हुआ है और साथ में दिया हुआ है इसका मैनुअल। बाकी और उन्होंने इसका डिस्क्रिप्शन यहाँ पे कुछ दिया नहीं है कि इसका क्या कैसा है। तो बॉक्स को ओपन करके हम देखते हैं कि बॉक्स के अंदर क्या-क्या आता है। तो ओपन करके देखते हैं। तो ओपन करते ही सबसे पहले तो आपके सामने आपका टैब आ जाता है। बहुत ही अच्छे इसमें उन्होंने पैकिंग की हुई है। ये है हमारे सामने टैबलेट, इसको साइड में रखते हैं। और अंदर फिर आता है आपका यूज़र मैनुअल्स, ठीक है, ये आप देख सकते हो वारंटी कार्ड ये सब दिया हुआ है। फिर सिम इजेक्शन किट दिया हुआ उन्होंने, और यहाँ पे उन्होंने Charger दिया हुआ है और साथ में आपका वायर है। जो केबल है आपका वो type A to type C generally रहता है, वही है यहाँ पे type A to type C है। और आपका जो ये Charger है 5 watt का दिया हुआ है, 5 watt का ये Charger है। बाकी और बॉक्स में कुछ नहीं है तो हम बॉक्स को करते हैं साइड।
तो ये है हमारे सामने Tab A7। मेरे पास जो कलर है वो गोल्ड कलर है, इसके ग्रे, सिल्वर और गोल्ड। जो मेरे पास जो है वो गोल्ड वेरिएंट का है। इसमें जो आता है वो सिर्फ थर्टी टू जी बी आता है और कोई इसमें वेरिएंट नहीं दिया है सैमसंग ने। सिर्फ आपको वाईफाई और L T, L T E में चूज करना है। तो मेरे पास जो है वो LTE वेरिएंट है। आ, देखने में बिल्ड क्वालिटी तो बहुत सुपर्ब लग रही है इसकी, ठीक है। आप इसको किसी भी एंगल से कहीं पे भी घुमाओ तो ये ओरिएंटेशन इसका आप देख सकते हो पूरा होता है। आ, अगर मैं पीछे की साइड बात करूँ तो यहाँ पे सैमसंग का लोगो दिया हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हो थर्टी टू जी बी उन्होंने वेरिएंट बताया है। यहाँ पे आपका कैमरा है, एक ही कैमरा दिया है, वो है एट मेगापिक्सल का कैमरा दिया है। साइड में देखोगे तो ये आपका पावर बटन दे दिया है और ये आपका वॉल्यूम रॉकर दे दिया है। यहाँ पे आपका एक माइक्रोफोन है। नीचे की तरफ देखा जाए तो यहाँ पे चार्जिंग के लिए ऑप्शन दे दिया है टाइप सी, और अगेन यहाँ पे एक माइक्रोफोन दे दिया है, प्राइमरी माइक्रोफोन है यहाँ पे। सबसे अच्छी बात क्या है कि इस budget tablet में सैमसंग ने चार स्पीकर दिए हैं, डॉल्बी के, डॉल्बी एटमॉस के चार स्पीकर दिए, दो ऊपर दे दिए और दो नीचे दे दिए हैं। जनरली ये नहीं देखने मिलता है हमें budget टैबलेट्स में, दो ही स्पीकर मिलते हैं। इनफैक्ट इसका जो टैब एस सिक्स है लाइट है, उसमें भी दो दिए हुए हैं, टैब एस सिक्स में उन्होंने चार दिए हुए हैं। यहाँ पे अपना पुराना वही हेडफोन जैक आ गया है, तो ये अच्छी बात है सैमसंग की। आ, अगर इस साइड देखा जाए तो यहाँ पे कुछ नहीं है, सिर्फ आपको एक सिम ट्रे मिलेगा। अगर वही आपका वाईफाई मॉडल है तो वहाँ पे आपको ये कुछ नहीं मिलेगा, ये वाला साइड पूरा खाली मिलेगा। ये LTE मॉडल है, यहाँ पे सिम कार्ड डाल सकते हो, तो आपको यहाँ पे एक सिम कार्ड का ऑप्शन दे दिया है। तो जैसे मैंने बताया कि बैक में कि यहाँ पे 8 मेगापिक्सल का कैमरा है, और मैं अगर फ्रंट की बात करूं तो यहाँ पे जो सामने जो कैमरा है वो आपका है 5 मेगापिक्सल का। अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं तो ये पूरा जो स्क्रीन है ये 10.4 इंच का है। इसके अंदर लगा हुआ है WUXGA डिस्प्ले, जो कि 80% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है। कैमरे की अगर बात करें तो आपका ये जो टैबलेट्स जो होते हैं वो बेसिकली, अ, कैमरे के लिए नहीं बने होते हैं, बट फिर भी इन्होंने कैमरा दिया हुआ है। तो वो जो कैमरा दिया है बैक कैमरा और जो सेल्फी कैमरा दिया हुआ है, कैमरा जो दिया हुआ है वो आपके लेक्चर्स के लिए, मीटिंग्स के लिए, जूम मीटिंग्स के लिए वो आपको काम आ जाएगा। और जो बैक कैमरा दिया हुआ है वो आपके डॉक्यूमेंट, आपके डॉक्यूमेंट स्कैन करने में आपको काम आ जाएगा। सॉफ्टवेयर की अगर बात करूं, मैं इसके सॉफ्टवेयर की बात करूं तो ये आपका चलता है एंड्रॉयड 10 पे, और जो सैमसंग का वन यू आई है जो कि मोबाइल फोन्स में आते हैं वही वन यू आई उन्होंने यहाँ पे दिया है, जो कि लेटेस्ट वाला दिया है 2.5। अब जो आएगा वो एंड्रॉयड 11 के साथ आएगा, वन यू आई 3 आने वाला है, बट अभी जो लेटेस्ट जो चल रहा है वो एंड्रॉयड वर्जन 10 है और आपका वन यू आई 2.5 है। सैमसंग ने इस टैबलेट के अंदर जो बैटरी दी है वो 7040 mAh की बैटरी दी है, जो कि काफ़ी बड़ी बैटरी है, आपका पूरा दिन आराम से चल जाएगा। प्रोसेसर की बात करूं तो इसमें Snapdragon 662 ऑक्टा कोर का इसका प्रोसेसर है।
अगर हम बात करें इसके वीडियोस की, यूट्यूब की, या फिर कोई भी इसके आपको अगर देखने हैं, हाँ, तो चार स्पीकर्स है इसके, चारों स्पीकर से बहुत अच्छी आवाज़ आ रही है। तो सैमसंग ने बहुत बेस्ट चीज़ के अपने budget tablet में चार स्पीकर देके। ओरिएंटेशन इसका बहुत ही स्मूथ आप देख सकते हो, जैसे जैसे मैं जहाँ जहाँ जिस तरह से घुमा रहा हूँ वैसे वैसे आपका टैबलेट अपना स्क्रीन ओरिएंटेशन हो रहा है, जो कि बहुत ही स्मूथली हो रहा है। ये बहुत अच्छी चीज़ लगी मुझे सैमसंग में। तो आपको कोई भी अगर कंटेंट देखना है, कंटेंट के लिए बहुत ही बेस्ट है, स्क्रीन बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही मस्त स्क्रीन सैमसंग ने इसमें प्रोवाइड किया गया प्रोवाइड किया हुआ है। तो आपको नेटफ्लिक्स का, अमेजन का या किसी का भी कंटेंट देखना है, आप कंटेंट अच्छे से देख सकते हो। बैटरी भी उसकी बहुत ज़्यादा दी हुई है और इनफैक्ट स्पीकर भी चार दिए हुए हैं, तो आपको साउंड क्वालिटी भी बहुत अच्छी मिलेगी। तो सैमसंग ने सब कुछ अच्छा किया हुआ है इसमें, इस budget tablet में जिस प्राइस में ये प्रोवाइड कर रहा है। आ, इसका जो स्टोरेज है वो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, थर्टी टू जी बी एक ही वेरिएंट मिलता है, बट वन टी बी तक आप उसको एक्सपांड कर सकते हो, तो स्टोरेज का भी आपको कोई इश्यू नहीं आएगा। तो इसमें इस परफेक्ट टैबलेट में, budget परफेक्ट टैबलेट में मुझे एक ही चीज की कमी लगी है, वो है एस पेन की। अगर सैमसंग इसमें एस पेन भी प्रोवाइड कर देता तो ये आई सपोज ये सोने में सुहागा हो जाता, बट ठीक है, आपके इस प्राइस में, जिस प्राइस में ये इतने सब चीजें प्रोवाइड कर रहा है, आई थिंक सो इससे ज्यादा सैमसंग कुछ और प्रोवाइड नहीं कर सकता था। तो अगर आप इस मामले में, इस मौके में अगर आप कोई टैबलेट देख रहे हो आपके मीटिंग्स के लिए, जूम मीटिंग्स के लिए, लेक्चर्स के लिए, या फिर इंटरटेनमेंट के लिए आपको वीडियोस देखने हैं, नेटफ्लिक्स देखना है, तो आई सपोज ये आपके लिए एकदम परफेक्ट टैबलेट है इस गिवन प्राइस रेंज में। 17,999 में आपको इसका वाईफाई वेरिएंट मिल जाता है और 21,999 में, मतलब इक्कीस हज़ार, मतलब ऑलमोस्ट वही 22,000 में आपको इसका LTE वेरिएंट मिल जाता है। तो सिर्फ दो ही वेरिएंट आपको मिलेंगे, वाईफाई और LTE वेरिएंट मिलते हैं। स्क्रीन का साइज एक ही है, 10.4 का इसका इंच का स्क्रीन है। तो ये आपको 17,999 से 21,999 तक आपके ये टैबलेट आ जाते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। आपको तो प्लीज़ डेफिनेटली मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप मेरे इस यूट्यूब चैनल पे न्यू है तो डेफिनेटली मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
अच्छा लगा हो।
मैं आपको फिर से जल्दी मिलूंगा अपने नए वीडियो के साथ।